हेलो स्टूडेंट्स, फाइनल अकाउंट्स में आज हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स बी को। देखिए यहाँ नेट सेल्स दिया है, ग्रॉस प्रॉफिट दिया thirty three one by three percent on sales, और हम लोग को कैलकुलेट करना gross profit and cost of goods sold. देखिए नेट सेल्स दिया ट्वेल्व लाख, ग्रॉस प्रॉफिट है thirty three one by three percent on sales, gross profit है thirty three one by three percent on sales, तो इसका मतलब होता है one third. Thirty three one by three percent कभी भी दिया रहेगा तो उसको वन थर्ड ले लीजिएगा। तो ग्रॉस प्रॉफिट है वन थर्ड ऑन सेल्स और सेल्स दिया है बारह लाख, तो ग्रॉस प्रॉफिट आ गया चार लाख। अब ग्रॉस प्रॉफिट आ गया हम लोग का चार लाख, तो ग्रॉस प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है net sales minus cost of goods sold. Gross profit हम लोग का आया है फोर लाख, नेट सेल्स दिया था बारह लाख, सी ओ जी एस कैलकुलेट करना है तो सी ओ जी एस हम लोग का इससे निकल जाएगा आठ लाख रुपया। यही आंसर है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको नेट सेल्स दिया है और ग्रॉस प्रॉफिट दिया है ट्वेंटी परसेंट ऑन कॉस्ट, यानी ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ कॉस्ट पे दिया है। तो नेट सेल्स है नौ लाख रुपया, जीपी है ट्वेंटी परसेंट कॉस्ट पे, कॉस्ट मतलब cost of goods sold, cost of goods sold दिया हुआ नहीं है तो हम लोग कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को एक्स मान लेंगे। तो let the cost of goods sold be x, तो हम लोग का ग्रॉस प्रॉफिट हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स, यानी एक्स बाई फाइव। अब ग्रॉस प्रॉफिट होता है net sales minus cost of goods sold. Gross profit आया x by five, net sales है हम लोग का नौ लाख रुपया और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है एक्स, तो x by five plus x is equal to नौ लाख, तो ये हो जाएगा six x by five is equal to नौ लाख। तो एक्स इज इक्वल टू होगा नौ lakh into five by six, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हम लोग का आ गया सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गया सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो ग्रॉस प्रॉफिट आएगा हम लोग का x by five, x by five मतलब C O G S by five, C O G S है seven lakh fifty thousand divided by five यानी एक लाख पचास हज़ार। अब इस क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर टेन में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दिया हुआ है और जीपी लिख रहा है twenty five percent on sales. तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है साढ़े चार लाख, जीपी है twenty five percent on sales और सेल्स हम लोग के पास नहीं है तो सेल्स को एक्स मान लेंगे। तो let the sales be x, sales मतलब नेट सेल्स, तो ग्रॉस प्रॉफिट हो जाएगा twenty five percent of x यानी एक्स बाई फोर। फिर जीपी के फॉर्मूला में बैठा देंगे, GP equal to net sales minus cost of good sold. तो X by four net sales हो जाएगा हम लोग का एक्स और सी ओ जी एस है चार लाख पचास हज़ार। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो सेल्स आ गया हम लोग का छः लाख रुपया। अब सेल्स आ गया छः लाख रुपया तो जीपी है एक्स बाई फोर, तो जीपी हो जाएगा सिक्स लाख बाई फोर यानी कि एक लाख पचास हज़ार रुपया। यही आंसर है। ओपनिंग स्टॉक है चार लाख अस्सी हज़ार, परचेज है तेरह लाख साठ हज़ार, सेल्स है सोलह नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड और जीपी है थर्टी परसेंट ऑन कॉस्ट। तो जीपी यहाँ कॉस्ट पे दिया है, कॉस्ट तो दिया हुआ नहीं है, तो यहाँ भी हम लोग को कॉस्ट को एक्स मानना पड़ेगा। तो let the cost of good sold be X, तो जीपी हो जाएगा थर्टी परसेंट ऑफ एक्स। तो GP thirty percent of X लिए यानी आ गया थ्री एक्स बाई टेन। अब इसको जीपी के फॉर्मूला में बैठा देंगे तो जीपी है three X by ten, net sales है साढ़े नौ नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड और सी ओ जी एस दिया एक्स। अब इसको सॉल्व करेंगे तो three X by ten plus X is equal to nineteen lakh fifty thousand. C O G S आ गया हम लोग का फिफ्टीन लाख, तो जीपी आ जाएगा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। हालांकि जीपी इस क्वेश्चन में निकालने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ हम लोग को निकालने बोला क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक के लिए यहाँ हम लोग सी ओ जी एस का फार्मूला यूज़ करेंगे। सी ओ जी एस का formula opening stock plus net purchase plus direct expense minus closing stock. C O G S हम लोग का आया था fifteen lakh, opening stock question में दिया four lakh eighty thousand, net purchase नहीं दिया है लेकिन परचेज दिया है और परचेज रिटर्न नहीं दिया है तो वही नेट परचेज हो जाएगा क्योंकि परचेज रिटर्न नहीं है तो परचेज और नेट परचेज सेम होगा। डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है तो उसको जीरो ले लेंगे। क्लोजिंग स्टॉक तो हम लोग को कैलकुलेट करना है, तो क्लोजिंग स्टॉक आ गया हम लोग का थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड। अब हम लोग को यहाँ एक फार्मूला और सीखना है ऑपरेटिंग प्रॉफिट का। इसका फार्मूला होता है net profit plus non operating expenses minus non operating incomes. Non operating expenses होता है जैसे loss by fire, loss by theft, loss on sale of fix assets, donation, charity, interest on loan pay करते हैं, ये सब नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस होता है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होता है जो हम लोग मान लो डे टू डे एक्सपेंसेस होता है जैसे सैलरी, रेंट, ये सब, और ये सब जो होता है ये होता है नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। उसी तरह नॉन ऑपरेटिंग इनकम होता है gain on sale of fix assets, interest receive, dividend receive, rent receive, ये सब नॉन ऑपरेटिंग इनकम होता है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखो यहाँ पे हम लोग को ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना है, नेट प्रॉफिट दिया हुआ है, dividend receive non operating income है, loss on sale of furniture non operating expense है, लॉस बाई फायर भी नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, सैलरी सैलरीज जो है ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, इसको कुछ नहीं करेंगे। फिर इंटरेस्ट ऑन लोन जो है वो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, rent receive non operating income है और डोनेशन भी नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है। तो इसको सॉल्व किया, आंसर आया five lakh forty seven thousand one hundred.